आप में से कई सारे लोग Fusion Micro Finance को लेके थोड़ा टेंशन में हैं। कुछ लोग इसे hold कर रहे हैं और कुछ लोग इसे टारगेट बना के बैठे हुए थे कि इसमें बाइंग करनी है, लेकिन अभी इतना सडन Fall आ गया है कि लोग सोच रहे हैं इसे खरीदा जाए या नहीं खरीदा जाए। ये कॉमन है, राइट? हम लोग पहले सोचते हैं कि स्टॉक काश गिर जाए, बहुत ज़्यादा गिर जाए तब मैं इसे खरीदूंगा, लेकिन जब बहुत ज़्यादा गिर जाता है तो ये सोचते हैं कि मैं इसे क्यों खरीदूँ, अभी तो इसमें प्रॉब्लम चल रही है। तो बॉस, बिना प्रॉब्लम के तो आपको स्टॉक नीचे मिलेगा ही नहीं। अब जो लोग नए हैं जिनको इसके बारे में पता नहीं है, इसमें प्रॉब्लम है इसका अभी आया हुआ रिजल्ट जो कि नेगेटिव में चला गया है। अगर आप ईयर ऑन ईयर से भी कंपेयर करोगे तो बहुत ज़्यादा ये नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यही एक रिस्की फैक्टर इसमें दिख रहा है। और कुछ लोग बोल रहे हैं कि इसमें जो फाइनेंसिंग होती है, जो ये फाइनेंसेस देते हैं, जो लोन वगैरह देते हैं, वो कहाँ गया है? बिहार में गया है, वहाँ के इंफ्रा के प्रोजेक्ट्स में। तो बिहार के बारे में आपने देखा ही होगा, अभी रिसेंट टाइम में बहुत ज़्यादा पुल अचानक से कंटिन्यूसली गिर रहे थे, तो ऑब्वियसली एक नेगेटिव फैक्टर वो बन जाता है कि वो पैसा शायद Fusion Micro Finance को वापस ना मिले। वो न्यूज़ कितनी सही है, कितनी ज़्यादा गलत है, मुझे नहीं पता, आप वेरीफाई कर लेना। लेकिन मार्केट के रिएक्शन से ऐसा लग रहा है कि वो न्यूज़ सही हो सकती है। अब पीई रेशियो में भी आके चेक करेंगे तो इसमें पीई रेशियो में ईपीएस तो बहुत अच्छा दिखाई दे रहा था, लेकिन अभी जो ख़राब रिजल्ट्स आए हैं उसकी वजह से ये नीचे जाता हुआ अब दिखने लग गया है और ये नीचे जाता हुआ दिख सकता है। पीई की बात करेंगे तो पीई तो अपने मीडियन से बहुत ज़्यादा नीचे है। तो देखिए, अभी हर तरह के इन्वेस्टर्स होते हैं। अब मेरी इसमें क्या कॉल चल रही है, मैं इसमें क्या कर रहा हूँ, मैं आपको वो बता देता हूँ। आपको क्या करना चाहिए मैं वो नहीं बोल रहा, वो आप खुद प्लान करो। देखिए, सेफ साइड तो यही होती है कि जब तक इसके रिजल्ट्स अच्छे नहीं होते तब तक इसमें बाइंग की प्लानिंग ना की जाए, यही सबसे ज़्यादा सेफ होता है। लेकिन कुछ होते हैं इन्वेस्टर्स जो रिस्क लेते हैं। जैसे मैं अब थोड़ा-थोड़ा रिस्क किसी-किसी स्टॉक में जिसकी हिस्ट्री अच्छी रही है मैं उसमें थोड़ा रिस्क ले लेता हूँ, क्योंकि मैं long term investor हूँ। First of all swing traders को तो इस तरह के stocks में रिस्क लेना ही नहीं चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं, बहुत अच्छा पोर्टफोलियो आपका सेफ पोर्टफोलियो ऑलरेडी बना हुआ है और कुछ stocks ढूंढ रहे हैं जिसमें रिस्क लिया जा सकता है, तो आप मेरी कैटेगरी में हैं। तो मैं इसमें क्या कर रहा हूँ, अभी जब इसमें 20% का Fall आया था तो मैंने अराउंड 340 पे इसमें थोड़ी सी, बहुत ही थोड़ी सी क्वांटिटी बाय की थी और उसी टाइम पे मैंने आपको बता दिया था कि इसका जो मेरा अगला टारगेट होगा वो 200 से लेके 215 के आसपास में होगा। ये मेरा फाइनल लेवल होगा इसमें एंट्री करने का। इसके नीचे अगर ये जाता है तो मैं इसमें एंट्री नहीं करूंगा। ये मेरा पर्सनल इसमें प्लानिंग चल रहा है, ठीक है। तो ऑलरेडी मेरे पास पहला जो इन्वेस्टमेंट मैंने किया वो 340 के आसपास किया है और दूसरा फाइनल इन्वेस्टमेंट मेरा 200 के आसपास होगा। सिंपल सा प्लान है मेरा। और जो भी अमाउंट मैं इसमें डाल रहा हूँ वो प्योर रिस्क बेस पे डाल रहा हूँ। डूब गया तो डूब गया, लेकिन फिर भी कुछ फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से हो सकता है ये कंपनी ना डूबे, क्योंकि एक देखिए मार्केट में इसका नाम तो है, छोटी कंपनी है लेकिन फिर भी नाम है। दूसरी चीज़, ये डिविडेंड बांट बांट के अपना पैसा बर्बाद नहीं कर रही। इस बुरे टाइम में तो बिल्कुल भी डिविडेंड नहीं बांटना चाहिए।
और इसकी वजह से ऐसा लगता है कि जो भी इसके पास पैसे आ रहे हैं ये अपनी ग्रोथ में लगाएंगे। प्रमोटर्स अभी भी मेजॉरिटी स्टेक लेके बैठे हुए हैं। खैर इसमें से पौने तीन परसेंट इन्होंने गिरवी रखा हुआ है, लेकिन उसके बाद भी मेजॉरिटी स्टेक जो है वो प्रमोटर्स के पास रहेगा। रिजर्व्स और फिक्स्ड एसेट्स दोनों ही अभी भी बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी देखिए इतना इसमें न्यूज़ वगैरह जो भी आई है, इसमें कई सारे इंसाइडर्स होंगे, कई सारे फॉरेन इन्वेस्टर्स, डोमेस्टिक वाले होंगे जिनको इसके बारे में पता होगा। तो ऑलरेडी उन्होंने क्या किया था, अपना स्टेक जो है थोड़ा बहुत कम कर दिया था, लेकिन उसके बाद भी अगर आप इनका स्टेक देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा है। ठीक है, पब्लिक का स्टेक इनके सामने कुछ भी नहीं। तो इसकी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अभी डूबने वाला तो नहीं है। ठीक है, टाइम ख़राब चल रहा है, बस इतनी सी बात है। तो जब टाइम ख़राब हो, स्टॉक बहुत ज़्यादा नीचे हो, उसी टाइम में मेरे हिसाब से मैं मतलब मेरे जैसे इन्वेस्टर्स को जो रिस्क लेना चाहते हैं उनको एंट्री करनी चाहिए। तो जैसा मैंने आपको बोला, एक मेरी एंट्री ऑलरेडी हो चुकी है 340 पे और दूसरी फाइनल एंट्री मेरी इसमें होगी 200 के आसपास। तब मैं आपको फिर से बता दूंगा, मैं हर बार एंट्री के पहले और बाद में बता देता हूँ, तो मैं दोबारा आपको बता दूंगा जब भी मैं इसमें एंट्री करूंगा। आप इसमें दूर रहना चाहो, आप इसे स्टडी पर्पस के लिए खाली देखना चाहो, वो कर सकते हो। जो भी आप करो कमेंट सेक्शन में लिख के आप बता देना। और कुछ और ऐसी न्यूज़ है, कुछ पॉइंट्स है जो आप डिस्कस करना चाहो या शेयर करना चाहो तो कमेंट सेक्शन में लिख के आप बता सकते हो। इस video में सिर्फ यही स्टॉक हम डिस्कस करने वाले। अगले video में हम लोग कुछ सेट ऑफ stocks डिस्कस करेंगे जो कि ओवरसोल्ड हो चुके हैं या फिर फ्यूचर के लिए एक मल्टी बैगर हो सकते हैं। तो मिलते हैं अगले video में।